आज थोड़ा वार्म अप हो जाए शेयर कैपिटल चैप्टर पर, और इस वार्म अप के अंदर मैं आपको कुछ जितनी भी कैलकुलेशन के बेसिक्स हैं वो दोबारा रिवाइज करवाने वाला हूँ। सबसे पहला जो बेसिक है वो है हमारा calculation of call money received या amount received on call, calculation of amount received on call. तो याद रहिए, कोई जो भी मैं आपको अभी कराने जा रहा हूँ किसी बुक से नहीं देख रहा मैं, जैसे जैसे मुझे लगेगा कि हाँ भाई जो चीज आनी चाहिए मैं आपके सामने यहाँ पर डालूँगा, और अगर आपको लगता है उसके अंदर कुछ चेंजेस हो सकते हैं तो हम मिलकर करेंगे। देखिए ये जो वर्किंग नोट है वो इसका फायदा क्या होता है, अगर ये वर्किंग नोट आपको आ जाता है तो एंट्रीज इसी वर्किंग नोट के बेस पर हैं। एंट्रीज तो आपको याद हो गई होंगी, सिर्फ दिक्कत क्या आती है कि हम उसमें अमाउंट क्या है। तो अमाउंट डालने के लिए हमें क्या करना है, ये वर्किंग नोट सीखना है। देखिए सबसे पहले, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि टोटल अमाउंट ड्यू कितना है, अमाउंट ड्यू ऑन कॉल। ठीक है जी, ये एंट्री हमारी कहाँ काम आती है, जब हम कॉल मनी ड्यू करते हैं, share call to share capital की एंट्री में। ठीक है जी, उसके बाद हम इसमें लेस करते हैं, क्या लेस करेंगे, कॉल्स इन एडवांस। हालाँकि हमने ये कभी यूज नहीं करा अभी तक, कॉल्स इन एडवांस अकाउंट कभी यूज नहीं करा। इसको हम एक्सेस मनी भी बोलते हैं, excess money received for on previous call for this call. मतलब जो पैसा हमें पहले मिल चुका है इस कॉल के लिए वो लेस कर देते हैं, तो हमारे पास जो बच जाता है that is called balance due. ठीक है जी, अब ये पैसा आना रह गया है क्योंकि ये हमने मंगाया, ये पहले ही आ चुका है। ठीक है, इस कॉल के लिए पैसा पहले ही हमें मिल चुका है, तो बैलेंस हमारा जो ड्यू है वो आ गया। उसके बाद हम लेस करते हैं जो पैसा नहीं आया, जिसको हम बोलते हैं डिफॉल्टेड मनी, डिफॉल्टेड मनी, या फिर हम इसको बोल सकते हैं calls in arrears. Calls in arrears का मतलब क्या है, जो पैसा हमने मंगवाया लेकिन वो एरियर्स में अभी तक मिला नहीं, वो लेस कर देते हैं। तो यहाँ पे हम डिफॉल्टेड मनी कैसे निकालते हैं, टोटल ड्यूज, हमने कितने टोटल पैसे लेने थे, less calls in advance if any, calls in advance if any, calls in advance adjusted, जो पैसा हमें पहले ही मिल चुका था, मतलब ये ये वाला पॉइंट ही है। तो यहाँ पर आ जाता है जो भी हमारा पैसा नहीं आया, डिफॉल्टेड मनी निकल आई। ये मैंने आपको सिखाया हुआ है, गलती यहाँ होगी, गलती यहाँ हो सकती है। इसको आप लिखें ताकि आपको याद रहे कि इस पॉइंट पे गलती नहीं करनी। मेरे कहने के बाद भी दस में से आठ लोग ये गलती करेंगे, ठीक है। टोटल ड्यूज में से जो पैसा आ चुका है वो लेस करके ही यहाँ माइनस लिखना, ये वो पैसा है जो नहीं आया, ठीक है। टोटल ड्यूज का मतलब क्या, मैंने आपसे सौ रुपए लेने हैं, वो टोटल ड्यूज है। बीस आप मुझे पहले दे चुके हो, वो है एडवांस जो आप मुझे दे चुके हो, मैं एडजस्ट करूँगा तो अस्सी रुपए बचे। तो डिफॉल्टेड मनी वो होती है जो अब मेरा लेना बाकी था, टोटल ड्यूज मेरे अब लेने बाकी नहीं थे। अगर पहले कोई पैसा आ चुका है तो वो टोटल ड्यूज में से लेस करा जाएगा, ठीक है, क्लियर है। तो ये हो गया हमारा defaulted money, calls in arrears. इसके बाद, इसके बाद जो पैसा हम यहाँ लिखने वाले हैं, this is called amount received for this call. इस कॉल के लिए कितना पैसा आया, इस कॉल के लिए, ठीक है। अब कुछ शेयर होल्डर्स ने आगे के लिए भी पैसा दे दिया तो वो यहाँ आ जाएगा, calls in advance received, calls in advance received for next calls, ठीक है, वो ऐड कर देंगे। भाई ये पैसा हमारा आया और इसके अलावा इतना एक्स्ट्रा आ गया, ठीक है, इतना एक्स्ट्रा आ गया, इतना ज्यादा आया, तो पता चल जाएगा ये इतना एडवांस आया, टोटल अमाउंट रिसीव्ड। ये हमारा फुल फ्लेजेड फॉर्मेट है कितना पैसा आया वो निकालने का, ठीक है। इसे नोट डाउन करो, फिर आगे चलते हैं।
Yes sir.
तो ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है। सेकंड, सेकंड आता है calculation of amount to be transferred to capital reserve. Capital reserve में कितना पैसा जाएगा ये निकालने में दुनिया भर की दिक्कतें आती है स्टूडेंट्स को, ठीक है। अब देखिए, सबसे पहले आपने समझना है कि कैपिटल रिजर्व में पैसा जाता क्यों है।
Amount forfeited, amount forfeited on reissued shares, जितने शेयर आपने रीइश्यू करे उनके, उनके फोरफिटेड अमाउंट की बात हो रही है यहाँ पे। Amount forfeited on reissued shares is transferred, transferred to capital reserve, क्योंकि आपने पैसा जब्त कर रखा है और शेयर भी ले लिए, तो हमने चीज वापस ले ली लेकिन कुछ पैसा हमारे पास आया हुआ है, तो एक तरह से वो हमारा प्रॉफिट है, उसको कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर दिया जाता है। लेकिन ये जरूर लिखना आपने, after, after adjusting loss on reissue, आप लॉस ऑन रीइश्यूज में एडजस्ट करेंगे उसके बाद, ठीक है। तो इसका मतलब कैपिटल रिजर्व के अंदर कितना पैसा जाने वाला है, कैपिटल रिजर्व के अंदर जो प्रॉफिट जाएगा वो प्रॉफिट कैसे निकल कर आएगा, वो ऐसे निकल कर आएगा, forfeited amount less loss on reissue, forfeited amount on reissued shares, forfeited amount on reissued shares. अब इसका मतलब क्या होता है, देखिए, लेट से आपने हजार शेयर्स फोरफिट करे थे और उसका जो फोरफिटेड अमाउंट है वो है आठ हजार, ठीक है, ये आपके फोरफिटेड शेयर्स हैं। अब आपने इनको रीइश्यू करा, रीइश्यूड छह सौ शेयर्स, तो इसका फोरफिट अमाउंट कितना होगा, छह सौ अपॉन हजार इंटू आठ हजार, राइट, तो that will be forty eight hundred. तो यहाँ पर फोर्टी एट हंड्रेड जाएगा। गलती क्या होती है, हम पूरा आठ हजार ले लेते हैं, गलती हो सकती है यहाँ पे। तो याद रहे कि आपने प्रोपोर्शनेट अमाउंट निकालना है। अब जब आप अड़तालीस सौ रुपए निकाल दोगे, उसको प्रो-, अ, कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर दोगे, तो बच कितना जाएगा, बत्तीस सौ रुपए। ये बत्तीस सौ रुपए कितने शेयर से बिलोंग करता है, चार सौ शेयर से, ठीक है। ये आपका बैलेंस शीट के अंदर शेयर कैपिटल में अपीयर होता रहेगा, ठीक है। और इसको हम क्या दिखाएँगे, फोरफिटेड शेयर्स अकाउंट। इसको हम दिखाएँगे फोरफिटेड शेयर्स अकाउंट में कि भाई इतने बत्तीस सौ रुपए हमने शेयर्स पर फोरफिट करे हुए हैं। जिस दिन ये चार सौ शेयर भी रीइश्यू हो जाएँगे तो उस दिन उनका अमाउंट भी कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर हो जाएगा। अब लॉस एक रुपए का होता है, दो रुपए का होता है, सौ रुपए का होता है, मैक्सिमम अड़तालीस सौ का हो सकता है, इससे ज्यादा नहीं। फिगर नेगेटिव नहीं जा सकती क्योंकि profit can always be positive.
ठीक है? प्रॉफिट हमेशा पॉजिटिव ही रहेगा, नेगेटिव तो कभी हो नहीं सकता। तो ये लॉस कभी भी फोर्टी एट हंड्रेड रुपीज से ज्यादा नहीं जा सकता। अगर लॉस फोर्टी एट हंड्रेड तो कैपिटल रिजर्व में जीरो जाएगा, कुछ भी नहीं जाएगा। अगर लॉस छियालीस सौ है तो दो सौ रुपये जाएगा, लॉस चार हजार है तो आठ सौ रुपये जाएगा। जितना लॉस कम उतना प्रॉफिट ज्यादा होता रहेगा। ठीक है, होपफुली आपको मेरी ये बात समझ आई है। अगर आई है तो आप इसको फटाफट नोट करो, फिर आगे चलते हैं, और नहीं आई तो क्वेरीज पूछो। नेक्स्ट, अब मैं आपको तीसरी चीज बताने जा रहा हूं, और वो तीसरी चीज है क्या? तीसरी चीज है calculation of applied and allotted shares. हालांकि आपको पता ही है, applied shares, number of applied shares अगर आपको निकालने हैं तो आप क्या करेंगे? अगर आपको अप्लाइड शेयर्स निकालने हैं तो आप अलॉटेड शेयर्स आपको गिवन होंगे, ये आपको क्वेश्चन में गिवन होगा। आपने इसको किससे मल्टीप्लाई करना है? Ratio of applied over allotted. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल पंद्रह हजार एप्लीकेशंस आई, हमने उनको दस हजार शेयर्स दिए, तो ratio of applied over allotted कितना बन गया? पंद्रह हजार अपॉन दस हजार। ठीक है, तो आप इसको छोटा करोगे तो क्या हो जाएगा? थ्री इज टू टू, ये हो जाएगा ना, है ना भाई, यही होगा ना। ठीक है, तो अब देखिए अलॉटेड शेयर, अब किसी कितने भी शेयर किसी के अलॉटेड है उससे अप्लाइड निकल जाएंगे। किसी को हजार शेयर दिए थे तो उसको थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई कर दो, तो उसने पंद्रह सौ शेयर अप्लाई करे थे, निकल गया आसानी से। ठीक है, तो अप्लाइड ओवर अलॉटेड का मतलब क्या होता है? अप्लाइड शेयर ऊपर रखो टोटल और अलॉटेड शेयर नीचे रखो, उनका रेशियो बन जाएगा। ठीक है, अगर आपको नंबर ऑफ अलॉटेड शेयर्स निकालने हैं तो उल्टा कर दो, नंबर ऑफ अलॉटेड शेयर्स निकाल लो, ये आएगा अप्लाइड शेयर्स। अब आपको गिवन होंगे क्वेश्चन में, भाई कुछ तो गिवन होगा, उसके बिना तो आप निकाल नहीं पाओगे, गिवन होगा। अब इसको क्या करना है, ratio of allotted over applied से मल्टीप्लाई कर दो, अलॉटेड ओवर अप्लाइड, तो मतलब अब रेशियो क्या हो जाएगा, टू इज टू थ्री। ठीक है, टू बाय थ्री हो जाएगा। <coughs> इससे मल्टीप्लाई करो तो you will get your answer. ठीक है, इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो। यहां मिनिमम री इशू प्राइस निकालना सीखने वाले हैं।
What is minimum price? Minimum price क्या होता है? जब आप शेयर की फेस वैल्यू देखते हैं कितनी है, लेट से एक शेयर की फेस वैल्यू है सौ रुपए, एक सौ शेयर सौ रुपए का है, उसमें से लेस कर देते हैं जितना भी पैसा पुराने शेयर होल्डर ने दे दिया है, that is called forfeited amount. एक शेयर सौ रुपए का है, पुराना शेयर होल्डर सत्तर रुपए दे चुका है, तो मिनिमम प्राइस जो होगा वो तीस रुपए होगा, इससे कम में आप इशू कर ही नहीं सकते, मिनिमम रीइशू प्राइस। क्लियर है? और मैक्सिमम डिस्काउंट क्या होता है? मैक्सिमम डिस्काउंट क्या होता है? यही तो होता है वो forfeited amount is maximum discount. जो आपने लेस कर दिया उसी को तो हम डिस्काउंट बोलते हैं, मैक्सिमम डिस्काउंट। ठीक है, तो मैक्सिमम डिस्काउंट क्या होता है? फोरफीटेड अमाउंट। जितना पैसा आप फोरफिट पुराने वाले से ले चुके हो उतना ही आप डिस्काउंट दे सकते हो, उससे ज्यादा नहीं। मतलब एक शेयर है सौ रुपए का, उस पे साठ रुपए आ चुके हैं, तो वो साठ रुपए ही मैक्सिमम डिस्काउंट है। चालीस रुपए हम जब चालीस रुपए का हम शेयर दे सकते हैं मिनिमम। अगर ज्यादा को दोगे तो वो कैपिटल रिजर्व में पैसा चला जाएगा, फायदा हो जाएगा, है ना भाई। ले एग्जाम्पल छोटा सा, अब मैं आपको इसकी प्रैक्टिस करवाता हूँ, ठीक है, और सारा ओरल टेस्ट है एक तरह से, ठीक है जी। देखो एग्जाम्पल नंबर वन, अब आप बताएँगे एक एक करके। फेस वैल्यू शेयर की है सौ रुपए, फोरफीटेड अमाउंट जो है वो है फिफ्टी रुपीज, ठीक है। री इशू प्राइस, री इशू प्राइस है मिनिमम, ठीक है। आपने मुझे बताना है लॉस ऑन री इशू कितना हुआ और कैपिटल रिजर्व में कितना पैसा जाएगा, ठीक है। तो आपने ये दो चीजें मुझे बतानी है। मैं शुरू करता हूं, आपने आंसर देने हैं one by one. Face value है सौ रुपए, फोरफिटेड अमाउंट है पचास, और री इशू हम कर रहे हैं मिनिमम प्राइस पे, तो आपने यहाँ पर मिनिमम प्राइस भी बताना है। बताओ मिनिमम प्राइस क्या होगा, फटाफट give your answers, on record देने, रिकॉर्डिंग भी दो आप आंसर।
Exactly fifty is the right answer.
Fifty.
हाँ fifty rupees. Loss on reissue कितना हो गया? पचास, है ना भाई? और कैपिटल रिजर्व में क्या जाएगा? जीरो। फायदा जाता है, फायदा तो होगा ही नहीं क्योंकि आप मिनिमम पे इशू कर रहे हो, मिनिमम पे कोई फायदा नहीं होता। सेकंड, शेयर है सौ रुपए का, आपने फोरफिट करा हुआ है साठ रुपए, आप री इशू कर रहे हो अस्सी रुपए पे, बताओ लॉस ऑन री इशू कितना और कैपिटल रिजर्व में कितना जाएगा? लॉस की जगह हम डिस्काउंट भी लिख सकते हैं। बताइए फटाफट कितना लॉस हुआ, कौन आंसर देगा?
Twenty.
Exactly twenty is the loss, क्योंकि सौ का शेयर अस्सी में री इशू कर रहे हो, बीस नुकसान है। कैपिटल रिजर्व में क्या जाएगा?
Zero.
कैपिटल रिजर्व में कितना जाएगा? जीरो नहीं, गलत आंसर है। फटाफट बताइए। ऑन रिकॉर्ड यूट्यूब पे फेमस होने वाले हो आप लोग सब। चलो मैं नाम भी लूंगा जिसका आंसर सही होगा। फटाफट बताओ, जल्दी बताओ, जिसका गलत होगा उसको नहीं लूंगा, टेंशन ना लो।
Forty.
Exactly forty is the right answer, because साठ रुपए फोरफिट करे हुए थे, हमारे पास आए हुए हैं, बीस का नुकसान हो गया, तो बाकी चालीस हम कैपिटल रिजर्व में डाल देंगे। राइट आंसर। इशिता, इशिता दी है,
Disha.
दिशा, दिशा का राइट आंसर। ठीक है, दिशा का सही आंसर है भाई, यूट्यूब वालों। हाँ जी, नाइन्टी रुपीज का, नाइन्टी रुपीज फोरफिट करे हुए हैं, री इशू कर रहा हूं मैं फोर्टी रुपीज में। बताओ व्हाट इज डिस्काउंट और loss on issue and how much amount will be transfer to capital reserve. फटाफट बताइए, जल्दी बताओ कितना डिस्काउंट दिया। सीधा कंपेयर करो कितने का शेयर था, कितने में री इशू करा। सौ का शेयर है, चालीस में री इशू करा, बताओ लॉस कितना? हाँ कितना?
Sixty.
एग्जैक्टली सिक्सटी, बिल्कुल सिंपल भाई।
Sixty.
सौ का शेयर चालीस में दे रहे हो, साठ रुपए का डिस्काउंट दिया ना, ठीक है। कैपिटल रिजर्व में कितना जाएगा? साठ का डिस्काउंट दे दिया, नब्बे रुपए फोरफिट करे हुए हैं, बताओ कितना जाएगा? कितना?
Thirty.
Exactly thirty will be transfer to capital reserve. ठीक है, इट इज वेरी सिंपल, थोड़ा सा दिमाग लगाओ समझ आ जाएगा। शेयर है हजार रुपए का, हजार रुपए का शेयर है, आए हुए हैं साढ़े चार सौ रुपए फोरफिट करे हुए हमने, हम इसको री इशू कर रहे हैं सात सौ रुपए का। बताओ लॉस ऑन री इशू कितना है और कैपिटल रिजर्व कितना है?
बताइए फटाफट।
सर लॉस तीन सौ।
Loss on issue, loss on issue is 300, right, ठीक बोला।
तीन सौ तीन सौ।
और कैपिटल रिजर्व में कितना? तुषार ने दिया आंसर, दीपक ने, तुषार दीपक किसने आंसर दिया? दीपक लॉस बताया।
सर मैंने लॉस बताया।
हाँ जी, कैपिटल रिजर्व बताइए कितना?
सर मैंने।
अच्छा हाँ दोनों दिया।
150.
कैपिटल रिजर्व में जाएगा एग्जैक्टली 150 जाएगा। कैसे?
वन फिफ्टी।
साढ़े चार सौ का पैसा आया हुआ है, तीन सौ रुपये हमें नुकसान हुआ, तो बचा हुआ पैसा फायदा ही फायदा, बल्ले बल्ले है ना। चले ठीक है। फिफ्थ लास्ट, पांच सौ रुपये का शेयर है, ठीक है, दो सौ रुपये फोरफिट करे, ठीक है, दो सौ रुपये हमने फोरफिट करे, इशू कर दिया छह सौ का, बताइए लॉस ऑन इशू कितना है, फटाफट बताइए, जल्दी बताइए।
300.
शाबाश। और, और किस चीज़ के आंसर आ रहे हैं? जिसने एक बार 300 बोलते दोबारा ना बोले, गर्दन काट देंगे उसकी। मतलब जिसने पहले आंसर दे दिया है वो दोबारा ना बोले। जल्दी बताइए।
सर लॉस हुआ ही नहीं।
लॉस हुआ ही नहीं, ये लो माशाल्लाह,
सर हंड्रेड का लॉस।
100 का लॉस, सुभान अल्लाह। जल्दी तो आंसर फटाफट। लॉस कितना हुआ?
हंड्रेड।
100, शाबाश। और, और कोई रह गया?
सर प्रॉफिट हुआ शायद हंड्रेड।
दोबारा तो आंसर देना ही नहीं था। एक आंसर ठीक निकला था, ठीक है। Loss is zero, there is no loss, ठीक है, देयर इज नो लॉस। आप सीधा सीधा कंपेयर करो ना, फेस वैल्यू 500 की, आप 600 में री इशू कर रहे हो, तो आपको तो एसपीआर मिला है 100 रुपए, सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व में जाएगा। 500 का शेयर 600 मिले तो 100 वहां गया, लॉस तो कुछ हुआ ही नहीं, और जितना पैसा फोरफिट करा था सारा का सारा कैपिटल रिजर्व में जाएगा, ठीक है, सारा का सारा कैपिटल रिजर्व में जाएगा। जो 100 एक्स्ट्रा आया फेस वैल्यू के ऊपर जो आया वो एसपीआर, वो गुडविल का पैसा होता है, जितना भी फेस वैल्यू के ऊपर होता है। और अगर नुकसान कुछ नहीं हुआ तो पुराना जो पैसा आया सारा का सारा प्रॉफिट में बदल गया, that will be transfer to capital reserve. चलो I give you one another chance, ठीक है। एक शेयर है 2000 रुपए का, फोरफिट अमाउंट है 1350, री इशूड है 2150। चलो अब आंसर दे दो, बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है ऊपर वाले की तरह। तुषार इज साइलेंट, तुषार को आंसर देना चाहिए।
Sir zero.
Loss zero, चलो बिल्कुल परफेक्ट, समझ आ गई अब तो बात है ना। 2000 का शेयर 2150 में कहाँ का लॉस भाई, है ना भाई। अब इसमें भी लॉस होता तो हमें तो क्या करना चाहिए, पाकिस्तान चले जाना चाहिए। अगर ज्यादा पैसे कमा के भी आप नुकसान में हो तो। भारत में इतना कहाँ कमा पाता है भाई बंदा। हाँ जी बताइए, आंसर दीजिए फटाफट।
One three five zero capital reserve में और एसपीआर में वन फिफ्टी।
शाबाश, इतना सिंपल आंसर था। 1350 पूरा का पूरा फायदा हो गया ना भाई। नुकसान तो कुछ हुआ ही नहीं, नुकसान जीरो है तो सारा का सारा जो प्रॉफिट उसमें है वो सारा प्रॉफिट इसमें चला गया कैपिटल रिजर्व में। और जो डेढ़ सौ रुपए एक्स्ट्रा आप मंगा रहे हैं, इक्कीस सौ पचास, दो हजार का शेयर इक्कीस सौ पचास में रीइश्यू हो रहा है तो वो एसपीआर में चला जाएगा। ठीक है, वेरी गुड। दोबारा से नेक्स्ट वीडियो ज्वाइन करिए।